प्रिय शिक्षकों और साथियों, YouTube channel your internet helper की तरफ से आपको बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनआईएस की तरफ से एक बड़े अपडेट, जिन शिक्षकों ने अपने फर्स्ट सेमेस्टर को कंप्लीट कर लिया है और सेकंड सेमेस्टर में पढ़ाई कर रहे हैं, और जिन शिक्षकों ने फर्स्ट सेमेस्टर को कंप्लीट करने के साथ अपने फर्स्ट सेमेस्टर का परीक्षा दे दिया है, उनके लिए यहाँ पे एनआईएस की एक रीजनल सेंटर से बड़ा बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आया है, जिसको लेकर हम बात करेंगे पहला टॉपिक। और दूसरा टॉपिक जो है एनसीटी यानी national council of teacher education की तरफ से एक अपडेट निकल कर आया है, उस ये दूसरा टॉपिक है। उसी के साथ साथ हम आपको ये इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं कि आप लोगों में से बहुत सारे शिक्षक है या सभी शिक्षकों को करंट अफेयर और जनरल नॉलेज के जानने में ज़्यादा उम्मीदें है, या सभी लोग जिनको करंट अफेयर मालूम करना चाहिए, क्योंकि ये करंट अफेयर जो होता है हर रोज़ का हम करंट अफेयर उस चैनल में आज से देना शुरू कर देंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़ जाए, ताकि हमारे जो करंट अफेयर जो हर रोज़ का जो करंट अफेयर है हम उस चैनल में देंगे, और साथ साथ भी जो जनरल नॉलेज है उसी को भी हम चैनल में देने की कोशिश करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और सब्सक्राइब करने के बाद आपके सामने एक बेल आइकन मिलेगा, उसके भी क्लिक करके आप बेल आइकन को भी एक्टिव कर ले, ताकि जब भी हम एनआईएस है या करंट अफेयर या जनरल नॉलेज का कुछ भी वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको पहले सबसे पहले ही मौका मिल जाएगा और आप सबसे पहले देख सकेंगे। तो ये दो तीन सारे रिक्वेस्ट है, या पहले जो हमने एनआईएस के बारे में इंफॉर्मेशन दिया है उसी का जो डिटेल्स है यहाँ पे बात कर लेते हैं, उसके बाद जो N C T E T की तरफ से आया है उसी को लेकर बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान national institute of open schooling जो रीजनल सेंटर पटना से ये अपडेट निकल कर आया है। आप देख पा रहे हो उसके जो तारीख है सात आठ दो हज़ार अठारह को ये अपडेट निकल कर आया है एनआईएस की तरफ से। आप अगर उसमें सब्जेक्ट जो विषय पर ध्यान दिया गया है, आप अगर उसको देखोगे तो ये एक बड़ा अपडेट मालूम हो रहा है एनआईएस की तरफ से, जिसमें आप देख सकते हैं विषय पचासी फीसद एवं उससे अधिक प्राप्तांक अर्जित किए हुए प्रशिक्षित शिक्षकों की मूल उत्तर पुस्तिकाएं समर्पित करने के संबंध में। तो यहाँ पे आप इस खबर को देखने से आपको पता चल सकता है कि बहुत सारे शिक्षकों ने एनआईएस से अपना जो फर्स्ट सेमेस्टर का कंप्लीट किया है, पचासी फीसद से भी ज़्यादा स्कोर किए हैं। तो बधाई है उन शिक्षकों को, और साथ भी सभी शिक्षकों के लिए यह उम्मीद रहे कि सभी शिक्षक ज़्यादा से अच्छे से अच्छे स्कोर करें, ताकि अपना जो डीएलएड का सर्टिफिकेट है वो अच्छे से मिले और गुड करेक्टर वाला मिले, ए प्लस मिले या कुछ भी जो अच्छी ग्रेड वाले है उस ग्रेड वाले सभी शिक्षकों को मिले, क्योंकि 20 अगस्त आने वाला है। आप सभी को हमारी तरफ से हार्दिक स्वागत है और हार्दिक शुभकामना है कि आपका जो रिज़ल्ट आने वाला है वो अच्छे से अच्छे हो और आप लोग अच्छे परफॉर्मेंस आप एन को दिखा सकें। क्योंकि एन तो आप लोगों को क्या समझ रहा है लेकिन मालूम नहीं, लेकिन एन से बहुत लोग जिनको ये मालूम हो रहा है कि एन से तो वो लोग डी कर रहे हैं, उनका कुछ सर्टिफिकेट का क्या होगा या वो लोग क्या मार्क हासिल कर सकेंगे। तो क्या, लेकिन ये बात पे आप ध्यान मत दीजिए, ये बात आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है कि एन जो सर्टिफिकेट आप लोगों को दे रहा है और सभी क्षेत्रों में ये होता है कि सर्टिफिकेट में मार्क अच्छा होना चाहिए। तो आप लोगों में से जिन शिक्षकों ने तो 85 फ़ीसदी स्कोर कर लिया है तो उनको हार्दिक बधाई है और बाकी जिन शिक्षक 85 फ़ीसदी से कम निकलेंगे तो उनका जो नेक्स्ट सेमेस्टर रह गया है, फर्स्ट सेमेस्टर तो अभी कंप्लीट हुआ है, सेकंड सेमेस्टर रह गया है, थर्ड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर, तो लगभग तीन सेमेस्टर बाकी रह गया है। तो ये तीन सेमेस्टर में भी तो आप अच्छे स्कोर कर सकेंगे। साथ साथ भी आप उसमें और एक काम कर सकते हैं, एन के अगर गाइडलाइन आप देखोगे तो यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दिया गया है रीचेकिंग और रीवैल्यूएशन। रीचेकिंग करोगे तो आपको तीन सौ रुपये देना होगा और रीवैल्यूएशन है तो आप लोग को आठ सौ रुपये देना होगा। तो अगर किसी शिक्षकों को चाहिए कि हमको अच्छा मार्क चाहिए और सभी को लगता है कि सभी को ज़रूरत है कि अच्छे मार्क करें, क्योंकि हो सकता है कि एन कुछ ऐसा सिस्टम लेकर आया है कि उन सारे शिक्षक जिनको 85 फ़ीसदी से ज़्यादा मार्क है या 80 से अबव मार्क है उनको अच्छे से अच्छे ग्रेड मिले या अच्छे से अच्छे सिस्टम दिया जाए, तो ऐसे में कुछ अच्छी खबर आने वाला है। तो हम लोग आप सभी के साथ हैं तो आप 85 फ़ीसदी से मार्क ज़्यादा स्कोर कर सकें। साथ में आप देख सकते हैं महोदय, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान क्षेत्रीय केंद्र पटना के सक्षम प्राधिकार द्वारा निवेदित है कि बिहार में डीएलएड प्रशिक्षण कार्यक्रम हेतु संचालित सभी अड़तीस जिलों में अवस्थित चौदह सौ चालीस अध्ययन केंद्रों पर उपलब्ध पिचासी फीसद एवं अधिक प्राप्तांक प्राप्त प्रशिक्षु शिक्षकों की मूल उत्तर पुस्तिका अधोहस्ताक्षरी के कार्यालय में दिनांक चौदह आठ दो हज़ार अठारह तक अवश्य में समर्पित करें। तो यहाँ पे खबर देख पा रहे हो कि जो पटना से रीजनल सेंटर पटना से निकल कर आया है, वहाँ चौदह सौ चालीस अध्ययन केंद्र यानी स्टडी सेंटर पर यह इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि जिन शिक्षकों ने पचासी फीसद मार्क स्कोर किए हैं उनका ओरिजिनल आंसर शीट भेजना है। तो नीचे पे जाकर देख सकते हैं राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के नियमानुसार संस्थान द्वारा आयोजित मूल्यांकन प्रक्रिया का यह यह एक अनिवार्य अनुश्रवण उपस्कार है। तो ये लगभग खुशी की बात है। तो आप सभी के लिए हमारी शुभकामनाएँ रहती है, हमारे आप सभी के लिए दुआएँ रहती है कि आप सभी 85 फीसदी मार्क स्कोर करें और अपनी अच्छी से अच्छी परफॉर्मेंस करें, क्योंकि ये बीस अगस्त आप लोगों के रिज़ल्ट आने वाला है। तो आप सभी अध्ययन केंद्र समन्वयकों से त्वरित वांछित सहयोग एवं कार्यवाही की महत्व आवश्यकता है। तो ये अपडेट रहा आप लोगों के लिए कि या आप लोग देख सकते हैं ये रीजनल सेंटर पटना से आया है। आप सभी को भी ये इन्फॉर्मेशन मिलेगा क्योंकि ये एन लगभग पूरे देश में पंद्रह लाख शिक्षकों का डी करा रहा है। तो सभी को ये इन्फॉर्मेशन आएगा और सभी को ये इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो ये रहा आपका अपडेट एन का बहुत बड़ा अपडेट। तो आप, हम चलते हैं एन की तरफ़, जो national council of teacher education का वो अपडेट उसी को लेकर बात कर लेते हैं। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, चार साल का हुआ बीएड कोर्स, अधिकतम आयु सीमा तैंतीस साल। तो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है कि बीएड से अभी एनसीटीई की तरफ़ से जो इन्फॉर्मेशन आया है कि सभी शिक्षक अगर बीएड है तो प्राइमरी में भी कर सकते हैं। तो लगभग ये जो बीएड जो 2019 से शुरू हो रहा है और इसमें यह खर्च सामने आया है कि 33 साल होना चाहिए। तैंतीस साल तक होना चाहिए, नहीं सॉरी उसके लिए तो तैंतीस साल तक डीएलएड कर बीएड कर सकते हैं। तो ये लोग यहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि जिनका एज ज़्यादा हो रहा है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप तो आप बीएड जो आने वाला है, आप उस बीएड के लिए प्रिपरेशन या बीएड के लिए कुछ करना है तो आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन पहले लेना चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बड़ी खबर जो है, राष्ट्रीय शिक्षक प्रशिक्षण परिषद ने शहर के सभी बीएड कॉलेजों को अधिसूचना जारी करते हुए अवगत कराया है कि नए शैक्षणिक सत्र से बीएड की पढ़ाई चार साल की कर दी गई है। बीएड की पढ़ाई के लिए भी आयु सीमा भी निर्धारित की गई है। तैंतीस साल से अधिक उम्र वाले अब बीएड नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं राष्ट्रीय शिक्षक प्रशिक्षण परिषद जो इसको एनसीटीई कहा जाता है, उसकी तरफ़ से ये इन्फॉर्मेशन आया है कि सभी शिक्षकों को बीएड कर लेना चाहिए। और बीएड के लिए यहाँ पे जो खबर है, देख सकते हैं तैंतीस साल तक ही उम्र का कैद लगाया गया है। यहाँ पे ख़ास बात देख सकते हैं एस सी आर टी ने पाँच जून तक मांगा कॉलेजों से विवरण तो ये पहले इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है। बारहवीं के बाद आप शिक्षक बनने की पढ़ाई और ट्रेनिंग। तो यहाँ पे बड़ी खबर है जो देख सकते हैं कि, देख सकते हैं कि बारहवीं के बाद भी आप उन सभी शिक्षक जो बीएड कर सकते हैं। तो आप आगे चलकर देख सकते हैं एन सी टी ई ने एकीकृत बीएड कॉलेजों को प्रवेश लेकर गाइडलाइन भी भेज दी है। बताया जा रहा है कि शैक्षणिक सत्र 2018-19 के बाद सभी बीएड कॉलेजों को इंटेक शून्य हो जाएगा। संचालन के लिए चार साल का एकीकृत पाठ्यक्रम को शुरू करना होगा। इसके अलावा अभी तक बीएड में दाखिले के लिए कोई आयु सीमा नहीं थी, किंतु अब एकीकृत बीएड में अधिकतम आयु सीमा तैंतीस साल निर्धारित की गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बीएड के लिए तो 2018-19 में सभी कोर्स को एकीकृत कर दिया जाएगा और उसके लिए आयु सीमा तैंतीस साल कर दिया गया है। इससे अधिक आयु के अभ्यर्थी एडमिशन के लिए अपात्र होंगे। एनसीटीई ने कॉलेजों के को पत्र लिखकर पाँच जून तक सभी बीएड कॉलेजों में सीटों के विवरण मांगा है। गौरतलब है कि ज़िले में चार तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है एकीकृत बीएड पाठ्यक्रम। नए नियमों के तहत आप छात्रों बारहवीं के बाद सीधे बीए बीएड या बीएससी बीएड में प्रवेश ले सकेंगे। यह ऐसा ही है जैसे बारहवीं के बाद विद्यार्थी इंजीनियरिंग या एमबीबीएस में एडमिशन लेते हैं। यानी जिन छात्रों को शिक्षक बनाने में रुचि, बनने में रुचि है, बारहवीं के बाद स्नातक के दौरान बीएड के पढ़ाई करके पंजीकृत डिग्री ले सकेंगे। तो ये खबर है लगभग जिनको बीएड करना है, आप से जो नया सिस्टम आ रहा है, नया 2019 में जो सिस्टम आएगा, उसमें जब ही क्लास बारहवीं क्लास पास कर लेंगे तो उनसे उसके बाद ही बीएड में एडमिशन ले सकेंगे। तो लगभग ये बड़ी खबर है, आप लोगों में से किसी को शक ना रहे और बीएड के बारे में बहुत लोगों को ये जो इंटीग्रेटेड कोर्स निकल कर आया है, बहुत सारे शिक्षकों को, बहुत सारे छात्राओं को इसमें कन्फ्यूज़न था। तो हमने आपको इन्फॉर्मेशन दिया दिया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बीएड में सभी छात्रों और छात्राओं और सभी शिक्षक बीएड में एडमिशन ले सके और बीएड में एडमिशन लेने से प्राइमरी में भी जॉब कर सकते हैं। तो हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया है तो आपका कर्तव्य बनता है कि आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।